हेलो एवरीवन, तो सामने जो आज गाड़ी खड़ी है ये नेक्सा की सबसे कम बजट के अंदर आने वाली गाड़ी आज आप देख रहे हैं, जो कि है इग्निस आती है। और इग्निस का ये बेस मॉडल है, यानी स्टार्टिंग वेरिएंट, और इसमें भी बहुत बढ़िया बढ़िया फीचर्स यहाँ पे मिलते हैं। देखो भाई बेस मॉडल है, क्रोम में यहाँ पे फिनिशिंग यहाँ पे मिल रहा है। यहाँ पे ओआरवीएम देखो भाई बॉडी कलर के साथ, जबकि यहाँ पे बेलेनो खड़ी है साइड में, बेस मॉडल है, यहाँ पे ब्लैक कलर में मिल रहा है, लेकिन इसमें भाई बॉडी कलर के साथ मिल रहा है। तो और भी बहुत अच्छे अच्छे इसमें फीचर्स है, सारी चीज़ें वीडियो में दिखाने वाला हूँ, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। और कितने का प्राइस है, क्या माइलेज है, सब कुछ बताएंगे। और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। शुरू करते हैं सबसे पहले इसके डिज़ाइन से। यहाँ पे डिज़ाइन देखेंगे तो यहाँ पे क्रोम एलिमेंट यूज़ किया गया है, देख सकते हैं, जो ज़बरदस्त यहाँ पे लग रहा है, बहुत बेहतरीन लुक यहाँ पे निखर के आ रहा है, देख सकते हैं। बहुत चौड़ी यहाँ पे डायमेंशन के साथ यहाँ पे मिलता है। गाड़ी की जो चौड़ाई है वो सोलह सौ नब्बे एम यहाँ पे मिलता है। और यहाँ पे देखेंगे इसके हेडलाइट्स, तो हेडलाइट्स यहाँ पे हेलोजन बल्ब के साथ आता है। छोटा सा अंदर ही पायलट लैंप है दिया गया है, हेलोजन बल्ब में यहाँ पे इंडिकेटर दिया गया है कुछ इस तरीके से। फॉग लैम्प के लिए यहाँ पे यहाँ पे आप फॉग लैम्प भी लगवा सकते हैं अगर आप लगवाना चाहे तो। और यहाँ पे इसका देख सकते हैं फ्रंट सिल्वर स्किड प्लेट यहाँ पे मिल रहा है बेस मॉडल में। क्या बात है भाई, क्या बात है, क्या लग रही है, जबरदस्त यहाँ पे लग रहा है कार का जो है फ्रंट प्रोफाइल। और यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे दो दो वॉशर यूनिट यहाँ पे मिल रहा है। कम बजट के अंदर आती है लेकिन फिर भी यहाँ पे दो दो वाइपर, दो दो वॉशर यूनिट यहाँ पे मिल रहा है। तो देख सकते हैं कार का फ्रंट प्रोफाइल। अब आते हैं कार के साइड प्रोफाइल में। तो साइड से देखिए काफ़ी खूबसूरत गाड़ी यहाँ पे मिलती है, बहुत बेहतरीन लगती है गाड़ी साइड से। गाड़ी की जो लंबाई है वो सैंतीस सौ एम एम यहाँ पे गाड़ी की जो है ओवरऑल लेंथ मिल जाता है। और गाड़ी की जो ऊंचाई है ना वो पंद्रह सौ पचानवे एम एम यहाँ पे मिलता है। और वहीं यहाँ पे जो है व्हील्स देखेंगे तो स्टील रिम के साथ यहाँ पे मिलता है। और जो प्रोफाइल है वो एक सौ पिचहत्तर पैंसठ आर पंद्रह का यहाँ पे मिल रहा है। फ्रंट में डिस्क ब्रेक, रियर में ड्रम ब्रेक्स आ रहे हैं, चार नट के साथ है, देख सकते हैं। और यहाँ पे फेंडर पे इंडिकेटर मिलता है। ओ आर भी हम देखिए भाई बॉडी कलर के साथ यहाँ पे मिल रहा है, ज़बरदस्त है। बट ये मैनुअली एडजस्टेबल, मैनुअली फोल्डेबल है। यहाँ पे देखेंगे तो बॉडी कलर के यहाँ पे डोर हैंडल्स यहाँ पे मिल रहा है। यहाँ पे भी जो को पैसेंजर साइड होता है वहाँ पे भी आपको चाबी लगाने के लिए जगह दी गई है। ये रहा कुछ रियर डोर हैंडल्स कुछ इस तरीके से। बाकी रूफ रेल्स वगैरह इसमें नहीं आता है। और यहाँ पे देख सकते हैं रियर विंडो ग्लास थोड़ा ज़्यादा बड़ा करने के लिए यहाँ पे अलग से ग्लास एरिया मिलता है, अलग से यहाँ पे डिज़ाइन है साइड में। और फ्यूल टैंक कैपेसिटी की यहाँ पे बात करेंगे तो 32 यानी 32 लीटर का यहाँ पे फ्यूल टैंक कैपेसिटी यहाँ पे मिलता है इस गाड़ी में। तो ये था कार का जो है साइड प्रोफाइल। अब आते हैं कार के रियर प्रोफाइल में। तो रियर से देखेंगे तो बहुत बेहतरीन यहाँ पे लगती है, देख सकते हैं ज़बरदस्त यहाँ पे रियर प्रोफाइल गाड़ी का लगता है। और यहाँ पे टेल लाइट देखेंगे तो प्रॉपर यहाँ पे हेलोजन बल्ब के साथ ही मिलता है पूरा सेटअप जो है। रिवर्स लैंप यहाँ पे हो गया, टर्न इंडिकेटर ये हो गया, और ये रहा इसका ब्रेक लाइट्स। तो कुछ इस तरीके से यहाँ पे रिवर्स लैंप है इसका। और यहाँ पे प्लेन ग्लास मिल रहा है और ग्लास का जो है चौड़ाई है वो काफ़ी यहाँ पे ज़्यादा मिल रहा है। हाई माउंट स्टॉप लैंप हो गया, ऊपर देख सकते हैं पोल एंटीना यहाँ पे मिल जाता है कुछ इस तरीके से। इग्निस यहाँ पे लिखा हुआ है।
क्रोम में यहाँ पे सुजुकी का लोगो हो गया है। बूट को ओपन करना है यहाँ से भी ओपन कर सकते हैं। इसके अलावा जो है यहाँ पे बटन भी दिया गया है, वो भी दिखाऊंगा अभी। यहाँ पे देख सकते हैं नीचे तो चार, एक दो तीन चार आपको यहाँ पे रिवर्स पार्किंग सेंसर्स इस गाड़ी में मिल जाते हैं। कई कई बड़ी गाड़ी होती है उसमें दो मिलता है, तो यहाँ पे चार मिल रहा है। सिल्वर स्किड प्लेटें हो गया, रिफ्लेक्टर हो गया दोनों साइड में, कुछ इस तरीके से कार का रियर प्रोफाइल मिलता है। अब चलते हैं सीधे सीधे इसके बूट स्पेस की तरफ। तो यहाँ पे ओपन कर लेते हैं, देख सकते हैं यहाँ पे इलेक्ट्रोमैग्नेटिक तो नहीं है लेकिन बढ़िया है ओपनिंग जो सिस्टम है। यहाँ पे जो स्पेस मिलेगा ना वो भी इस गाड़ी में जबरदस्त मिल जाता है। कितना, 260 लीटर, मतलब बढ़िया यहाँ पे स्पेस मिल रहा है। साथ ही साथ यहाँ पे जो है पार्सल ट्रे इसके ऊपर वाले वेरिएंट्स में आता है, अगर आप चाहे तो बाद में भी इसमें लगवा सकते हैं। इसके अलावा देख सकते हैं ये टूल किट का सामान हो गया। स्टेपनी की तरफ यहाँ पे देखेंगे तो स्टेपनी जो है अपना साइज कहाँ पे है, एक सौ पिचहत्तर पैंसठ आर पंद्रह, सेम साइज का यहाँ पे मिल जाता है। यहाँ पे भी हैंडल दिया है कुछ इस तरीके से, करते हैं बंद। अब चलते हैं इंटीरियर में, तो पहले डोर को करते हैं ओपन। तो यहाँ पे देख सकते हैं इसका डोर ऑल ब्लैक इंटीरियर है, कहीं कहीं छोटी छोटी जगह पे सिल्वर यहाँ पे फिनिशिंग मिलता है, कुछ इस तरीके से देख सकते हैं। डोर में यहाँ पे मिलता है, यहाँ पे और अंदर भी मिलता है, अभी दिखाऊंगा। यहाँ पे डोर से स्टार्ट करेंगे तो डोर में आपको फ्रंट का पावर विंडो ड्राइवर वाला भाई ऑटो डाउन के साथ यहाँ पे मिल रहा है। फ्रंट के पावर विंडो मिल रहा है लेकिन ऑटो डाउन, क्या बात है। सेंट्रल लॉकिंग मिल जाता है, बट यहाँ पे मैनुअल सेंट्रल लॉकिंग है, मतलब कि जो चाबी में नहीं है, बट यहाँ से बटन से आप चारों को कंट्रोल कर सकते हैं। यहाँ पे हो गया विंडो लॉक करने का। आप सोच रहे हैं कि ये वाला विंडो लॉक करने का कैसे दे दिया कि पीछे वाले विंडो तो है ही नहीं, लेकिन ये जो बटन है इसको लॉक करने के लिए हो गया, मतलब वो वाला विंडो लॉक करने के लिए ये वाला बटन यहाँ पे दिया गया है, ठीक है। तो ये था इसके डोर के बारे में। बाकी यहाँ पे सिल्वर फिनिशिंग हो गया। स्पीकर यहाँ पे जो है ग्रिल दिया है, स्पीकर वगैरह नहीं आता है, बेस मॉडल है, म्यूजिक सिस्टम इसमें नहीं आता है। बॉटल होल्डर यहाँ पे मिल जाता है, यहाँ पे न्यूज़पेपर होल्डर मिल रहा है। तो ये था कार का जो है डोर। अब यहाँ पे आते हैं कार के सीट की तरफ। तो सीट्स देखिए बहुत चौड़ी सी यहाँ पे सीट मिल जाता है, लंबाई भी अच्छी है यहाँ पे, और कुशनिंग वो भी बहुत बेहतरीन यहाँ पे मिल रहा है। इसकी जो हाइट है वो फिक्स्ड है, मतलब कि इसकी हाइट एडजस्टेबल नहीं आता है, बेस मॉडल है, जनरली बात है। बट यहाँ देखिए भाई फ्रंट के एडजस्टेबल हेडरेस्ट यहाँ पे मिल रहा है, क्या बात है, जबरदस्त लगा। अब अंदर बैठते हैं, अंदर बैठने से पहले ना एक चीज आपको दिखाता हूँ भाई। यहाँ पे देखो ट्रैक्शन कंट्रोल, मतलब कि इसमें जो है ब्रेकिंग एबीएस ईबीडी तो मिलता ही मिलता है, साथ ही साथ इसमें व्हीकल स्टेबिलिटी मैनेजमेंट के तौर पे यहाँ पे ट्रैक्शन कंट्रोल भी दिया गया है। उसको ऑफ करना है तो यहाँ पे ऑफ कर सकते हैं। हेडलाइट लेवलर का यहाँ पे बटन मिल जाता है। अब अंदर बैठते हैं, फिर आपको गाड़ी का इंटीरियर दिखाते हैं। कर लेते हैं इसको बंद। सबसे पहले गाड़ी की कीज़ देख लीजिए, कुछ इस तरीके से गाड़ी में कीज़ आती है। मैनुअल है, मैंने आपको बताया था मैनुअल कीज़ यहाँ पे मिलता है।
तो यहाँ पे पहले अंदर डाल लेते हैं। तो यहाँ पे देखो आप इसका इंटीरियर कितनी शानदार यहाँ पे लग रही है। तो यहाँ पे स्टीयरिंग से ही स्टार्ट करते हैं। तो स्टीयरिंग देखिए गोल मतलब कि राउंड शेप में यहाँ पे मिल रहा है। और ये जो है टिल्ट, क्या बात है भाई, बेस मॉडल में टिल्ट स्टीयरिंग ज़बरदस्त। तो यहाँ पे यहाँ पे सिल्वर फिनिशिंग है, कोई बटन्स यहाँ पे नहीं मिलता है, बेस मॉडल है। यहाँ पे देखेंगे तो वाइपर वाले फंक्शन, इधर अपना जो है हेडलाइट के फंक्शन यहाँ पे मिलता है। क्लस्टर देखेंगे तो बहुत बेहतरीन यहाँ पे मिलता है। स्पीडोमीटर यहाँ पे मिलता है एनालॉग में, बाकी जो है फ्यूल वगैरह किलोमीटर ये यहाँ पे एनालॉग यहाँ पे मिलता है। देख सकते हैं रेंज भी चेक कर सकते हैं, टाइम भी दिखा रहा है, माइलेज भी यहाँ पे शो करता है, एवरेज माइलेज भी यहाँ पे शो करता है। बाकी जो तमाम इन्फॉर्मेशन है जो बेसिक वो इंडिकेटर यहाँ पे मिल जाता है। तो ये था क्लस्टर के बारे में। अब यहाँ पे म्यूजिक सिस्टम यहाँ पे आता नहीं है तो इसमें क्या ही दिखा है, बाकी फ़ोन रख के इसमें गाने सुन सकते हो अगर जब तक ना लगवा लो। और यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे भी थोड़ा अलग ही एक डिज़ाइन यहाँ पे दिया गया है। ऊपर जो है ये एयरबैग्स के लिए यहाँ पे दिया गया है और फ्लैट यहाँ पे जो है डैशबोर्ड रखा गया है जो बेहतरीन यहाँ पे लग रहा है। एसी वेंट यहाँ पे है, वहाँ पे है, यहाँ पे दिया गया है कुछ इस तरीके से। और यहाँ पे देख सकते हैं ये वाला पोर्शन ये वाइट कलर में यहाँ पे दिया गया है। दो दो भाई क्या बात है, मतलब छोटी गाड़ी है लेकिन फीचर्स दबा के यहाँ पे दिया गया है। टैबलेट होल्डर यहाँ पे दिया गया है, अच्छा खासा ग्लव बॉक्स है। यहाँ पे देख सकते हैं हैजर्ड वाला लाइट यहाँ पे हो गया, मैनुअल एसी हो गया, इसका क्या ही बताना। ट्वेल्व वोल्ट यहाँ पे 120 वाट आउटपुट के साथ यहाँ पे मिल रहा है। बाकी यहाँ पे देख सकते हैं कप होल्डर हो गया, फ़ोन रखने के लिए स्पेस थोड़ा सा, यहाँ पे सिल्वर फिनिशिंग। और यहाँ देखिए आप ट्रांसमिशन, यहाँ पे देख सकते हैं लेदर फिनिशिंग हो गया, फाइव स्पीड है एक रिवर्स के साथ। और यहाँ पे हैंड ब्रेक हो गया कुछ इस तरीके से। और यहाँ पे I R B M simple एकदम मिल जाता है। इधर जो है सिंपल सनवाइज़र सिंपल यहाँ पे भी मिल जाता है। लाइटें यहाँ पे जो है हेलोजन बल्ब में मिल जाता है कुछ इस तरीके से। यहाँ पे ना मतलब छेद दिया है, मतलब अगर माइक्रोफोन बाद में म्यूजिक सिस्टम में लगवाते हो ना तो यहाँ पे भी फिट करवा सकते हो, उसके लिए यहाँ पे जगह दिया है, देख सकते हो। तो ये छोटी छोटी चीज़ें हैं गाड़ी को बेहतरीन यहाँ पे बना दे रही है। तो ये था कार का इंटीरियर। अब आपको कार का रियर सीट दिखाते हैं। तो रियर की यहाँ पे डोर देखेंगे तो रियर देखिए आप, घुमाने वाले विंडो यहाँ पे मिलता है, ये डोर लीवर हो गया, यहाँ पे हैंडल हो गया, बॉटल होल्डर यहाँ पे छोटा सा मिलता है, आधा लीटर का यहाँ पे आ जाएगा। यहाँ पे स्पीकर ग्रिल, लेकिन स्पीकर्स नहीं है। यहाँ पे सीट देखेंगे तो सीट देखिए आप, मतलब कि बेंच फोल्डिंग के साथ यहाँ पे मिलता है, ज़बरदस्त है। अगर स्पेस बढ़ाना है तो ऐसे इसको फोल्ड कर दो, सीधी सी बात है। फिक्स्ड हेडरेस्ट है, अंदर बैठते हैं तो यहाँ पे अंदर बैठेंगे ना भाई, कंफर्ट तो है, ज़बरदस्त कंफर्ट लगा मुझे। और यहाँ पे देख सकते हैं अंडर थाई सपोर्ट अच्छा मिल रहा है, बट इसकी जो है सीट की जो लंबाई है वो थोड़ा सा कम लग रहा है मुझे। बाकी जो है स्पेस के मामले में देखिए बहुत स्पेस यहाँ पे मिल रहा है, लेग रूम, हेड रूम सब ज़बरदस्त यहाँ पे मिल रहा है। हैंडल हो गया, देख सकते हैं सॉफ्ट कोलिजन से यहाँ पे बंद हो रहा है। तो ये था कार का इंटीरियर कुछ इस तरीके से। सीट बैक पॉकेट इस साइड में नहीं है, इस साइड में भी नहीं दिया है, कोई बात नहीं, बेस मॉडल है। अब आपको गाड़ी का इंजन दिखाते हैं।
ये बोनट यहाँ से ओपन होता है, फ्यूल लीड यहाँ से ओपन होता है। तो ये देखिए भाई इसका इंजन, गाड़ी छोटी है लेकिन भाई फोर सिलेंडर इंजन यहाँ पे मिल जाता है इस गाड़ी में, है ना ज़बरदस्त। एबीएस यूनिट यहाँ पे देख सकते हैं, ज़बरदस्त यहाँ पे लग रहा है। 1.2 लीटर का इंजन यहाँ पे मिल जाता है। 81 bhp का पावर यहाँ पे मिल जाता है, ज़बरदस्त पावर है। और 113 Nm का टॉर्क यहाँ पे मिलता है इस इंजन से। तो बढ़िया इंजन यहाँ पे मिल जाता है इस गाड़ी में। अब आते हैं गाड़ी के माइलेज के ऊपर। तो यहाँ पे माइलेज कितना दे देती है, तो यहाँ पे जो क्लेम होता है वो 21 kmpl का माइलेज यहाँ पे क्लेम होता है इस गाड़ी में। बाकी आपके ऊपर होता है आप कैसे इसको निकालते हैं, आपके ड्राइविंग स्किल के ऊपर डिपेंड करता है। तो ये था गाड़ी के ऑल ओवर सारी चीज़ें मैंने बता दिया। अब रहेगी इसकी गाड़ी की कीमत, तो कितने में ये गाड़ी मिल रही है भाई? एक्स शोरूम कीमत है ना इसका, वो मात्र पाँच लाख चौरासी हज़ार इसका एक्स शोरूम कीमत है। पाँच लाख चौरासी हज़ार एक्स शोरूम कीमत में इतने बढ़िया फीचर के साथ ये गाड़ी आपको मिलती है। तो कैसी लगी ये गाड़ी कमेंट करके जरूर बताना। और इसका अगर ऑन रोड पता करना है तो मैंने कॉन्टैक्ट डिटेल डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, वहाँ से आप कॉन्टैक्ट करके इसका ऑन रोड प्राइस पता कर सकते हैं और साथ ही साथ गाड़ी को बुक भी करा सकते हैं। Thanks for watching.